इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं असाइनमेंट क्वेश्चन नंबर 24, जो कि सेकंड लास्ट असाइनमेंट क्वेश्चन है माइलस्टोन वन का। और ये असाइनमेंट क्वेश्चन है टेक्स्ट हाईलाइटिंग का, यानी कि हमें टेक्स्ट हाईलाइटिंग करना है बेस्ड ऑन द कंडीशन। तो क्वेश्चन में ये है कि हमें डॉम का यूज करना है, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल का यूज़ करके हमें जो एक पैराग्राफ दिया गया है या फिर हम जो खुद से एक पैराग्राफ लेंगे उसमें हमें वर्ड्स को हाईलाइट करना है। किस वर्ड्स को हाईलाइट करना है, तो उसका कंडीशन है कि जो भी पैराग्राफ के अंदर एलिमेंट है, ठीक ना, एक जो वर्ड है, वर्ड के अंदर जो आ, आप क्या बोल सकते हो लेटर जो होता है, ठीक है, एक वर्ड लेटर से मिलकर बना होता है, तो वर्ड के अंदर जो लेटर है या फिर जो एलिमेंट्स है उसके अंदर वो यदि ग्रेटर देन एट है, ठीक है, तो हमें उसको हाईलाइट करना है। और हाईलाइट कैसे करना है कि उसका बैकग्राउंड कलर जो है हमें येलो दे देना है, ठीक है। तो बस यही है हमारा सिंपल सा क्वेश्चन। हम इसका सोल्यूशन देखते हैं अभी। सबसे पहले हम इसको रन करके देखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा html है। सबसे पहले रन करते हैं इसको लाइव सर्वर से। हाँ, तो ये देखिए अभी ओपन हो चुका है। अभी हम जैसे इसको हाईलाइट करेंगे तो जितना भी वर्ड होगा ग्रेटर देन एट वो हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। लेट सपोज हम करते हैं इसको, तो यहाँ पर देखिए ऑर्गेनाइजेशन है, कंसिडरेशंस है, प्रोवाइडर्स है, कांस्टेंट पर प्रोजेक्ट, ये सारा जो वर्ड्स है इसमें आठ से ज़्यादा है तभी ये हाईलाइट हुआ है। जैसे काउंट कर लेते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, चलिए यहाँ पर देखो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen इस प्रकार से है, यानी कि ये एट से ज़्यादा है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसमें एट से ज़्यादा वर्ड्स हैं, इसीलिए सॉरी एट से ज़्यादा एलिमेंट्स हैं इसके अंदर, या फिर बोल सकते हो आप एट से ज़्यादा लेटर्स है इसके अंदर, इसीलिए ये हाईलाइट हुआ है, क्योंकि कंडीशन में हमें यही कहा गया था कि आठ से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक। और दूसरा हमने यहाँ पर एक और फीचर ऐड करा हुआ है, यहाँ पर देखो सारा हाईलाइट हो चुका है। एक दूसरा हमने फीचर यहाँ पर ऐड करा हुआ है सर्च का। आपने कई बार देखा होगा, जैसे कि मैं आपको दिखा ही देता हूँ पहले, ठीक है। जैसे ये हमने यूपीएससी का ये एक नोटिफिकेशन है, ठीक है, एनडीए का, आ, ये यूपीएससी का नोटिफिकेशन है। जैसे आप यहाँ पर सर्च कुछ भी करोगे, जैसे यहाँ पर आकर के आप फाइंड के ऊपर जाओगे तो यहाँ पर आपको एक सर्च बार मिल जाएगा, और यहाँ पर आप जैसे कुछ भी सर्च करोगे, लेट सपोज मैं यूनियन सर्च करता हूँ, तो यहाँ पर देखिए ये यूनियन सर्च होकर फोर्थ पेज नंबर पर आ चुका है। तो इसी यही फीचर हम अपने जो हमने प्रोजेक्ट बनाया है इसके अंदर हम ऐड करना चाहते हैं। तो हम इसको कैसे ऐड करेंगे, देखिए यहाँ पर ये है, वो हम कोड में देखेंगे। तो अभी हम पहले इसको टेस्ट कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर हम ए लिखते हैं तो देखिए वो सारा का सारा वर्ड आ गया है जिसके अंदर की ए है, चाहे वो स्टार्टिंग में हो, एंड में हो या फिर वर्ड के मिडिल में हो, यानी कि ए से जितना भी वर्ड रिलेटेड है वो सारा का सारा आ चुका है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर आ, सर्च करते हैं, लेट सपोज ऑनर, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ऑनर आ चुका है, जहाँ पर भी था ऑनर, यहाँ पर दो वर्ड ऑनर मिला है, ये आ चुका है। और हम यहाँ पर सर्च करते हैं लेट सपोज नंबर, यहाँ पर देखिए नंबर तीन जगह पर नंबर आया हुआ है, यहाँ भी है नंबर, तो नंबर यहाँ पर मिनी एन आ रहा है, इसलिए ये मिनिमम भी सेलेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये था सर्चिंग का कुछ। इसी प्रकार से आप दूसरा भी कुछ, लेट सपोज एम, तो एम से भी देखिए बहुत सारा वर्ड आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, यानी कि वो सारा वर्ड आ रहा है जिसके अंदर की कहीं ना कहीं एम है। तो इससे आप कुछ भी वर्ड को इसके अंदर सर्च कर सकते हैं, ठीक। आप मैंने यहाँ पर मोंगोडीबी का पैरा लिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि मैं उसमें मोंगोडीबी पढ़ रहा था तो वहीं से कॉपी पेस्ट कर लिया। आप इसके अंदर लॉरम भी लिख सकते हैं तो वो भी हो जाएगा, ठीक। तो चलिए अभी हम देखते हैं कोड को।
कोड के अंदर आते हैं। सबसे पहले html है। html के अंदर हमने सिर्फ और सिर्फ ये दो चीज़ें ली हुई है, एक है हेडर और एक मेन। तो हेडर के अंदर हमने लिखा है हेडिंग सबसे पहला जो है। इसके बाद बटन हमने एक दिया हुआ है सो हाईलाइट का, जो कि यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारा सारा हाईलाइट हो जा रहा है, ठीक है। इसके बाद हमने लिया हुआ है एक इनपुट जो कि प्लेस होल्डर है इसके लिए, यहाँ पर जो हम सर्च कर रहे थे यहाँ पर कुछ भी, ठीक है, तो ये हमने लिया हुआ है। इसके बाद हमने एक मैन लिया, इसके अंदर पैरा लिखा है, आईडी दिया इसको मोंगोडीबी पैरा, ठीक है। तो बस यही है, हमने कॉपी पेस्ट कर दिया है ये सारा का सारा चीज़, ठीक। इसके बाद हमने लास्ट में स्क्रिप्ट डॉट JS इसको भी ऐड कर दिया है, ठीक। इसके बाद स्टाइल के अंदर आ जाते हैं। स्टाइल के अंदर भी आप देख लो, ये हमने रोबोटो मोनो का फॉन्ट लगाया हुआ है जो कि पर्सनली मुझे पसंद है, ठीक है, रोबोटो मोनो, तो इसको हमने लगाया। इसके बाद सारा बाकी वही नॉर्मल CSS दिया है। की फ्रेम्स ग्लोइंग का एक हमने लगाया हुआ है यहाँ पर, ये जो ग्लो कर रहा है। इसके बाद हमने यहाँ पर दो एनिमेशन लगाया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखो एनिमेशन है, एनिमेशन हमने लिखा है एक स्लाइड इन, जैसे हमारा पेज रिलोड होता है तो हमारा क्या होता है, स्लाइड इन उधर से आता है, जिसे हम यहाँ पर देखो जैसे रिलोड करते हैं तो ये देखो आया ना, जैसे हम रिलोड करते हैं तो ये इधर से साइड से चल के आता है। तो इसी प्रकार से हम थोड़ा थोड़ा करके CSS भी सीखेंगे, H T M L, C S S, Java, जो भी चीज़ें हैं एक एक करके सीखेंगे। और फिर जब हमारा ये माइलस्टोन जितना भी सारा असाइनमेंट है जब खत्म हो जाएगा तो इन सबको मिलाकर हम एक फुल फ्लेजेड मतलब कि एक जिसके अंदर की सब कुछ होगा वो हम एक वेबसाइट बनाएंगे स्कूल के लिए। मैंने सोचा है कि मैं स्कूल्स के लिए एक वेबसाइट बनाऊंगा, हमने स्टार्ट भी कर दिया उसके ऊपर, ठीक है। धीरे धीरे काम होगा तो साथ के उसको भी चल रहा है। तो इसी प्रकार से हम धीरे धीरे कुछ सीख रहे हैं और ऐड करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ों की हेल्प लेके, ठीक है। एक बार में ही तो कुछ नहीं होगा, तो हम थोड़ी थोड़ी चीज़ों से आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर हमने दो जो है कि ये लगाया एनिमेशन, यहाँ पर हमने लगाया एक ग्लोइंग का और एक स्लाइडिंग का जो कि अंदर आ रहा है। जीरो परसेंट पे ये हंड्रेड परसेंट पर ऐसा होगा लेफ्ट से। तो ये है बटन इनपुट, बाकी ये सब यही सब है स्टाइलिंग, इसके अंदर कुछ खास है नहीं। javascript को देखेंगे हम, ठीक है। तो हर एक असाइनमेंट की तरह इसके अंदर भी जो जो हमें वेरिएबल की नीड है उसको हम ले लेंगे, लेकिन उससे भी पहले यहाँ पर हमने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। समझने के पर्पज़ से हम इस दोनों को कंबाइन भी कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के अंदर कुछ सेम वेरिएबल यूज हो रहा है, लेकिन हमने इसको अलग रखा है ताकि हमें समझ में आसानी से आ जाए, ठीक है। नीचे हमने इसको कंबाइन भी करके लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये ठीक है, दोनों काम कर रहा है, लेकिन हमने इसको यहाँ पर अभी सेपरेट रखा है ताकि हमें आसानी से समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर हमने ये जो सारा वेरिएबल ये हमने डॉम के अंदर से सेलेक्ट कर लिया है। आ, बटन लिया है हमने document dot get element by ID से हाईलाइट बटन यहाँ पर हमने लिया हुआ है, देखो हाईलाइट बटन ये है हमारा हाईलाइट बी टी एन है ना, आईडी हमने दे रहा दिया हुआ है सो हाईलाइट को, तो इसको हमने दे दिया। इसके बाद पैराग्राफ हमने लिया है document dot get element by ID MongoDB para, यहाँ पर देखो मोंगोडीबी पैरा दिया हुआ है। ये जो हमने पैराग्राफ जिसके अंदर की लिखा हुआ है, ये पूरा का पूरा पैराग्राफ जो हमने लिखा है वो हमने इसको आईडी दिया है मोंगोडीबी पैरा, ठीक है, क्योंकि ये कंटेंट जो हमने लिया है ये मोंगोडीबी का, इसलिए दे दिया है आईडी। हाँ ठीक है। इसके बाद हमने सर्च इनपुट भी लिया हुआ है उसके लिए, आ, वो हमारे जो सर्च वाला था उसके लिए ले लिए हैं सर्च इनपुट। इसके बाद ये एक फंक्शन यहाँ से यहाँ तक चलेगा, ठीक है। हमारा ये फंक्शन ये पूरा है, पहला फंक्शन ये है हमारा सर्च करने वाला, सॉरी ये हमारा हाईलाइट करने वाला, और ये जो नीचे वाला है ये ये वाला जो पूरा है ये हमारा वो सर्च करने वाला, ठीक है। दोनों में सिमिलर ही फंक्शन हो रहा है, इसलिए हमने इसको भी ऐड कर दिया है। इसके अंदर भी ज़्यादा कुछ एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत है नहीं, दोनों सेम ही है।
तो समझते हैं इसको क्या है। जैसे देखो बटन के ऊपर जैसे हम क्लिक कर रहे हैं तो हमने यहाँ पर एक फंक्शन लगाया, उसके अंदर कॉल बैक लिखा है। तो हमने यहाँ पर क्या करा कि जो भी हमारा पैरा है, ठीक ना, हमने जो भी पैराग्राफ लिखा है हमने उसको स्प्लिट कर दिया, और जैसे हम स्प्लिट करते हैं तो वो एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और एरे के अंदर जो छोटे छोटे एलिमेंट्स के अंदर वो आ जाता है। तो इसको हमने एक वर्ड ए आर आर नाम से, वर्ड एरे नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लिया है, ठीक है। तो paragraph dot inner text dot split, जब हम ये करते हैं डॉट स्प्लिट, जब पैराग्राफ के इनर टेक्स्ट के ऊपर जब हम डॉट स्प्लिट मेथड लगाते हैं तो क्या होता है कि वो स्प्लिट हो जाए। जैसे मैं आपको कंसोल करके दिखाता हूँ इसको कैसे ये हो रहा है, ठीक है। हम इसको रन करेंगे, इंस्पेक्ट, कंसोल कंसोल कंसोल, हाँ देखो कंसोल में आ गए हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे कि कैसे ये जो है कि एरे के अंदर स्प्लिट लगाने के बाद ये एरे के अंदर कन्वर्ट हो जा रहा है। जैसे देखो इसको हाईलाइट करेंगे तो यहाँ पर देखो जो भी वर्ड था वो हाईलाइट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये एरे का सिंबल आ रहा है, एरे का, और इसके अंदर देखो छोटे छोटा जितना भी मेरा पैराग्राफ था, क्रिएट एक क्लस्टर, देखो क्रिएट यहाँ सिंगल कोट के अंदर है, ए सिंगल कोट के अंदर है, कॉमा सेपरेटेड है, तो बाकी ये सब क्या है, एरे का कंटेंट अभी बन चुका है, ठीक है। ये सब का सब क्या है, एक एरे के अंदर आ चुका है, उसके अंदर ये सब कंटेंट है। तो जितना भी हमारा पैराग्राफ था वो एक स्प्लिट लगाने से क्या हुआ, वो एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया। अब हम हमारे पास एरे आ चुका है तो एरे के ऊपर हम ट्रेवर्स कर सकते हैं। बस यही सिंपल था कि हमें एरे के ऊपर ट्रेवर्स, हमको एक एरे मिल गया। अब एरे के ऊपर मिलने के बाद क्या हम कुछ भी कर सकते हैं, हम इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, जो करना चाहें इसको कर सकते हैं, ठीक है, जब हमें एक एरे मिल जाता है तो। तो जैसे और आगे हम देखते हैं, इसके बाद इसको हम समझेंगे। तो अभी आपने देख लिया कि जैसे हम इनर टेक्स्ट के ऊपर स्प्लिट लगाए तो वो क्या हुआ कि एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है। हमने यहाँ पर लॉक करा तो हम जिससे कि हमने कंसोल के अंदर अभी देखा इसको, ठीक है। इसके बाद हमने एक लूप लगाया। लूप क्यों लगाया, क्योंकि हमें उस एरे के ऊपर ट्रेवर्स करना है और हमें लेंथ चेक करके उसे हाईलाइट करना है, ठीक है। इसलिए हम क्या कर रहे हैं कि जितना भी वर्ड डॉट लेंथ, यानी कि हम उसके ऊपर हमारा जो अभी एरे बना है, ये वाला जो हमारा एरे बना है यहाँ पर, इन सब के ऊपर हमें ट्रेवर्स करना है। ट्रेवर्स करके हम इसका लेंथ चेक करेंगे कि किसका कितना लेंथ है, किसके अंदर कितना वर्ड है, और जिसके अंदर आठ से ज़्यादा वर्ड होगा, सॉरी जिसके अंदर आठ से ज़्यादा लेटर होगा, जिस वर्ड के अंदर आठ से ज़्यादा लेटर होगा उसको हमें हाईलाइट करना है, उसका बैकग्राउंड कलर हम बेसिकली दे देंगे तो हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो हमने क्या करा, एक फॉर लूप लगाया जीरो से स्टार्ट करके, और वर्ड एरे डॉट लेंथ, यानी जिसका जितना भी इसका एरे का लेंथ होगा उतना तक ये चलेगा हमारा लूप, और वन वन करके ये इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं कि हर एक हमारा जो वर्ड एरे हमने बनाया है उसके हर एक लेंथ के, उसके हर एक लेंथ को हम चेक कर रहे हैं कि यदि उसका लेंथ आठ से ज़्यादा है तो हमें क्या करना है। तो हमें क्या करना है, जैसे हमारा ये कंडीशन फुलफिल होगा तो हम नीचे वाला ये जो हमारा ब्लॉक ऑफ कोड है एक ये वाला, इसको हमें अप्लाई करना है, ठीक है। तो अप्लाई हम कैसे करेंगे, चूँकि अभी हमारा टास्क क्या है, हमारा टास्क तो ये है कि जिसका भी आ, लेटर, जिस भी वर्ड के अंदर आठ से ज़्यादा लेटर है उसको हमें बैकग्राउंड कलर जो है हमें क्या देना है, येलो कलर देना है, बैकग्राउंड कलर, ठीक है। तो येलो बैकग्राउंड कलर देने के लिए क्या करेंगे हम, हमने यहाँ पर एक एलिमेंट क्रिएट कर लिया, ठीक है। एलिमेंट क्यों क्रिएट कर रहे हैं, एलिमेंट इसलिए क्रिएट कर रहे हैं ताकि हम उस वर्ड के अंदर उसको डाल के बस उसका बैकग्राउंड कलर दे देंगे तो हो जाएगा हमारा। इसलिए हम यहाँ पर एक एलिमेंट क्रिएट कर रहे हैं स्पैन, ठीक है। स्पैन हमने एलिमेंट क्रिएट करा और हाईलाइटेड वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर उसको हमने स्टोर कर दिया। इसको हमने एक क्लास दिया हाईलाइट नाम का, और हाईलाइट वर्ड वेरिएबल के अंदर हमने उस वर्ड को एंटर कर दिया जिसका, जिस वर्ड का कि लेटर, जिस वर्ड के अंदर लेटर आठ से ज़्यादा है। देखो वर्ड एरे और ये आई, ये जो हमने लिखा है इंडेक्स, ये उस वर्ड को बता रहा है जिसके अंदर की आठ से ज़्यादा लेटर है। तो उस लेटर को हमने उठाया और हाईलाइट वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर हमने रख दिया।
अब उस हाईलाइट वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर रख दिया। अब हाईलाइट वर्ड के अंदर क्या है, हमारा एक स्पैन टैग है, तो ये स्पैन टैग के अंदर चला गया, ठीक है। हमारा जो वर्ड है वो स्पैन टैग के अंदर चला गया और हमने इसको क्या करा कि इसका बैकग्राउंड कलर हमने इसको येलो दे दिया। Highlight word dot style dot background colour से हमने क्या कर दिया, इसका बैकग्राउंड कलर येलो दे दिया और हमने इसका कलर क्या रख दिया, ब्लैक रख दिया। ब्लैक इसलिए रखा ताकि हमारा वो जो है कि अच्छे से दिख सके, ठीक है। यहाँ पर हमने यहाँ ये जो देख पा रहे हो हमने इसको ब्लैक रखा है, बाकी सब देखो व्हाइट है लेकिन ये ब्लैक है। ये ब्लैक इसलिए करा है ताकि ये स्पष्ट दिख रहे, यदि ये व्हाइट रहेगा तो नहीं दिख रहा था, इसलिए हमने इसको ब्लैक कर दिया है, ठीक है। हाँ तो ये ब्लैक कर दिया, ये हो गया, चलो ठीक है, इतना तो ठीक है। अब आपने क्या करा कि स्पैन के अंदर गया, क्लास दिया हाईलाइट, उसको बैकग्राउंड कलर भी येलो दे दिया। लेकिन अब हमारा काम है कि हमने जो उस पैराग्राफ के अंदर से जो हमने वो वर्ड उठाया था ना, अब हमें उस वर्ड को उसी जगह पर रखना है, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या करा, जो भी वर्ड हमने उठाया था उस पैरा के अंदर से, उसको हमें उसी के स्थान पर रखना है, रिप्लेस करना है उसको। तब उसके लिए हम आउटर html का यूज करते हैं, ठीक है। जैसे हमने highlight word dot inner H T M L, inner H T M L करके हमने क्या करा कि हाईलाइट वर्ड नाम का जो वेरिएबल था जिसके अंदर कि हमारे स्पैन टैग था, उसके अंदर हमने उस वर्ड एरे को रखा, ठीक है, उस वर्ड एरे के अंदर रखा और उसको हमने बैकग्राउंड कलर दे दिया। अब हमें उसको उसी के स्थान पर पुनः वापस रखना है, तो उसके लिए हमने क्या करा कि highlight word dot outer H T M L, outer H T M L क्या करता है, ये उसके अंदर का एलिमेंट, उसके अंदर का जो कंटेंट है उसको नहीं लेता, बल्कि ये पूरा का पूरा टैग को ही, ये पूरे पूरे एलिमेंट को ही उठा करके जो है कि उसके स्थान पर रख देता है, ठीक है। ये कहाँ पर रखेगा, वर्ड का जो आईथ इंडेक्स है, और ये वर्ड का आईथ इंडेक्स कौन सा है, ये वही इंडेक्स है, ये वही इंडेक्स का वर्ड है जिसके अंदर की, जिसका की लेंथ, जिसका जिसका की लेटर जो है, जिस वर्ड का लेटर आठ से ज़्यादा है, ये उसी को वहाँ पर रखेगा। और ये कुछ इस प्रकार से हो रहा है। यहाँ पर देखो हमने कमेंट के अंदर लिखा है कि हमने एक स्पैन बनाया, उसके अंदर क्लास दिया हाईलाइट और उसके अंदर हमने कंटेंट लिखा वर्ड एरे और आईथ इंडेक्स। आप इसको भी डायरेक्टली यहाँ पर, जैसे हमने यहाँ पर लिखा, आप इसको डायरेक्टली भी लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप डायरेक्टली इसको लिख सकते हो, तो ये भी काम करेगा, ठीक है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक ना। तो ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर हो रहा है। अभी हम इसको कंसोल में देखते हैं कि ये किस प्रकार से कलर हाईलाइट कर रहा है। जैसे कि हम यहाँ पर कंसोल के अंदर आते हैं तो यहाँ पर ये देखो, आ, इसको ओपन करते हैं, जीरो से नाइन्टी नाइन, हाँ इसी को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखो जीरो इंडेक्स के ऊपर है क्रिएट, यहाँ पर देखो क्रिएट है, फिर ए है, ये सबको एक इंडेक्स मिला हुआ है। जो हमने यहाँ पर लिखा है ना आई, यहाँ पर जो आप देख पा रहे हो ये जो वर्ड के अंदर आई है, ये उसी इंडेक्स को डिनोट कर रहा है जिसका कि जिस वर्ड का लेटर जो है आठ से ज़्यादा है, ठीक ना। तो यहाँ पर देखो ये जीरो इंडेक्स है, फर्स्ट सेकंड, इस प्रकार से through the step to create है ना, सबको देखो बीस है कि सबको इंडेक्स एक मिला हुआ है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर फिफ्टी एट फिफ्टी एट्थ इंडेक्स के ऊपर जो वर्ड है उसका जो है कि जो वर्ड है उसका लेंथ जो है उसके अंदर जो लेटर है वो आठ से ज़्यादा है। यहाँ पर देखो वो जो है कि वर्ड क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर देखो आप काउंट कर लेना, इसके अंदर आठ से ज़्यादा वर्ड होगा। तो यहाँ पर देखो किस प्रकार से इसको हाईलाइट करा गया है, किस प्रकार से यहाँ पर देखो स्पेन लगाया, ठीक है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन जो वर्ड है इसको किस प्रकार से हाईलाइट करा, हमने एक स्पेन बनाया था टैग, याद है आपको। यहाँ पर देखो हमने यहाँ पर एक स्पेन टैग बनाया है हाईलाइटेड वर्ड के अंदर, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर देखो ये इंजेक्ट कैसे करा गया है, यहाँ पर स्पेन है, इसको क्लास हाईलाइट है, स्टाइल हमने क्या दिया था इसको, बैकग्राउंड कलर येलो करा था और कलर ब्लैक करा था। तो यहाँ पर देखो ये पूरा का पूरा किस प्रकार से यहाँ पर इसको हाईलाइट कर रहा है, ठीक है। तो आउटर html का यही काम है कि पूरा का पूरा एलिमेंट ही उठा करके उसको रिप्लेस कर देता है, ठीक है। तो highlighted word dot outer H T M L क्या करा कि पूरा का पूरा जो उस पूरा का पूरा जो एलिमेंट हमने बनाया था हाईलाइटेड वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर स्पेन टैग, ये पूरा का पूरा एलिमेंट ही उठा करके इसके जगह पर रख दिया।
ठीक है, तो बस इसने यही करा है। जिस जो जो भी कंडीशन है, जैसे यहाँ पर देखो सिक्सटीएथ इंडेक्स के ऊपर जो है, सिक्सटी सेवन्थ इंडेक्स के ऊपर जो है उसका भी कंसिडरेशन है, ठीक ना, कंसिडरेशन भी आठ से ज़्यादा इसके अंदर लेटर है, तो इसको भी same to same background colour देके इसको भी हाईलाइट कर दिया। यहाँ पर भी देखो ये है ऑर्गेनाइजेशन और ये है कंसिडरेशन। तो ऑर्गेनाइजेशन का इंडेक्स कितना है, ऑर्गेनाइजेशन का इंडेक्स है फिफ्टी एट और ये जो कंसिडरेशन है इसका इंडेक्स कितना है, इसका इंडेक्स है सिक्सटी सेवन, ठीक है। इसी प्रकार से इसने सबको हाईलाइट कर दिया है, ठीक है। कुछ इसी प्रकार से हम अब सर्च के अंदर भी करेंगे, ठीक है। आपने इसे समझा कि नहीं? हाँ देखो इसके अंदर कुछ भी नहीं है, हमने आपको बता दिया है लगभग सब कुछ। बस हाँ एक और चीज़, तो इसको जो हाईलाइट कर दिया, ठीक है, चलो हाईलाइट तो कर दिया, हाईलाइट करने के बाद आपने उसको रिप्लेस भी कर दिया। तो अब हमने जो यहाँ पर एक एरे, हमने यहाँ पर देखो ये सबका सब क्या है, एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया है, हाँ या ना, हो गया ये एरे के अंदर कन्वर्ट। तो एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया, फिर हमें इसे पैरा में भी तो कन्वर्ट करना पड़ेगा ना। एरे के अंदर कन्वर्ट करने के हमने अपना तो काम कर लिया, अब हमें इसको पुनः वापस करना होगा आप पैरा के अंदर। तो पैरा के अंदर क्या करने के लिए हमने क्या करा कि इसको ज्वाइन कर दिया, जितना भी एरे था उसको हमने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, वर्ड एरे डॉट ज्वाइन, यानी कि जितना भी हमने स्प्लिट की हेल्प से एरे के अंदर कन्वर्ट कर दिया था उसके ऊपर वर्ड एरे के ऊपर डॉट ज्वाइन करके हमने उसको ज्वाइन कर दिया और एक वो पुनः फिर से वापस वो पैराग्राफ के अंदर कन्वर्ट हो गया। इसलिए यहाँ पर देखो हमने वर्ड एरे के ऊपर डॉट ज्वाइन लगाया और इसको हमने क्या करा है, कहाँ पर ऐड करा, पैराग्राफ डॉट इनर html। तो पैराग्राफ का जो इनर html उसके अंदर हमने इसको पैराग्राफ डॉट इनर html करके हमने इसको पैराग्राफ के अंदर ऐड कर दिया, ठीक है। यानी कि ये एरे के अंदर जो कन्वर्ट हो गया था फिर से ये पैराग्राफ के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है, विथ स्पेस, स्पेस दे करके हमने इसको ऐड कर दिया फिर से, ठीक है। तो ये था हाईलाइट वर्ड का, ठीक है। सेम टू सेम इसी प्रकार से हम करेंगे सर्चिंग वाले कॉन्टेक्स्ट में भी। बस हमें सर्चिंग के अंदर हमें एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि केस इनसेंसिटिव हमें इसको करना होगा, ठीक है। जैसे कि मान लो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन कैपिटल है ओ यहाँ पर, ठीक है, तो हम इसको केस इनसेंसिटिव कर देंगे ताकि आप स्मॉल में लिखो बड़ी में लिखो कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक है। बस एक्स्ट्रा में यही करना पड़ेगा और कुछ कंडीशन लगाना होगा इसके ऊपर। तो देखते हैं यहाँ पर हमने क्या करा, सर्च डॉट एड इवेंट लिसनर। यहाँ पर देखो हमने सर्च सर्च इनपुट हमने पहले ही ले ले लिया है यहाँ पर हमारे डोम के अंदर से सर्च इनपुट, यहाँ पर document dot get element by search input, यहाँ पर देखो हमारे डोम के अंदर है सर्च इनपुट, यहाँ पर हमने लिया है एक इनपुट टाइप है, इसका टेक्स्ट आईडी दिया है सर्च इनपुट और प्लेस होल्डर है हमारा सर्च, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये आ चुका है और हमने इसको सर्च इनपुट के अंदर ही लिखा हुआ है, इस वेरिएबल के अंदर हमने इनपुट को स्टोर कर लिया है और इसके ऊपर डॉट एड इवेंट लिसनर लगाया हुआ है। जैसे इस पर इनपुट होगा, यानी कि जैसे इस पर हम कुछ लिखेंगे तो हमारा फंक्शन हमारा स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या करा है कि सबसे पहले हमारा जो काम होगा उसको हमने क्या कर दिया, लोअर टू लोअर केस के अंदर कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। सर्च इनपुट डॉट वैल्यू, यानी उसके अंदर जो भी हम वैल्यू डालेंगे सर्च इनपुट के अंदर उसको सबसे पहले ये लोअर केस के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। इसके बाद उसको हमने एक वेरिएबल के अंदर सर्च वैल्यू नाम के वेरिएबल के अंदर उसको हमने स्टोर कर लिया। इसके बाद हमने क्या करा कि पैराग्राफ डॉट इनर टेक्स्ट, यानी फिर से हमने उस पैराग्राफ को आ, क्या कर दिया, एक एरे के अंदर कन्वर्ट कर दिया। स्प्लिट लगाने से क्या होता है, वो एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। सेम टू सेम यहाँ पर जो चीज़ हमने करा था, ठीक है, तभी हमने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि इसके अंदर और इसके अंदर सिमिलर वर्ड है, आप इन दोनों को कंबाइन भी कर सकते हो, जो कि हमने नीचे यहाँ पर करा हुआ भी है, ठीक है। तो आप इन दोनों को कंबाइन करके आप थोड़ा सा जो नंबर ऑफ कोड है उनको आप डिक्रीज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन हम समझने के पर्पज़ से अलग लिखें ताकि हमें क्लियर कट समझ में आ सके। यदि एक बार समझ में आ जाएगा तो फिर तो हम खुद से भी कर भी लेंगे, ठीक है। तो पहले समझना इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने अलग लिखा इसको।
हाँ तो ठीक है, तो यहाँ पर हमने फिर से वही काम करा, इसको भी हमने क्या कर दिया, आ, अलग एरे के अंदर हमने इसको स्प्लिट कर दिया। ये एरे हमारा बन चुका है। फिर वही हम करेंगे, हर एक एरे के हर एक वर्ड हर एक इंडेक्स के ऊपर हम जाएंगे और वहाँ पर हम क्या करेंगे, हर एक इंडेक्स को क्या करेंगे, लोअर केस के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। जो भी हमारा वर्ड है उसको हम क्या कर देंगे, लोअर केस के अंदर कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। उसको वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर हमने इसको स्टोर कर लिया, ठीक। इसके बाद हमने फिर से वही हमने एक स्पैन टैग बनाया, कहाँ पर हाईलाइटेड वर्ड नाम के वेरिएबल के अंदर हमने स्पैन टैग बनाया और इसको हमने क्लास दिया एक हाईलाइट का, और इसके अंदर highlight word dot inner H T M L, इसके अंदर हमने उन सारे वर्ड को डाल दिया, ठीक है। वर्ड का जो आईथ इंडेक्स है उसको हमने यहाँ पर डाल दिया, ठीक। इसके बाद हम यहाँ पर कुछ कंडीशन लगाएंगे। हाँ, तो हमने यहाँ पर एक जो है कि इफ़ एल्स कंडीशन लगाया है कि यदि इफ़ सर्च वैल्यू, देखो सर्च वैल्यू क्या है हमारा, सर्च वैल्यू है यहाँ पर जो भी सर्च इनपुट के अंदर आएगा, यानी कि यूजर जो भी वैल्यू डालेगा उसको सब, सबसे पहले तो लोअर केस के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा। लोअर केस के अंदर कन्वर्ट करके सर्च वैल्यू के अंदर है तो यही वो सर्च वैल्यू है। यानी कि यहाँ पर हम उसको बोल रहे हैं कि search value is not equals to empty, यानी कि सर्च वैल्यू जो है कि वो खाली नहीं होना चाहिए, ये पहला कंडीशन। साथ के साथ हमने यहाँ पर एंड ऑपरेटर यूज करा है, ठीक है। तो खाली पहला तो वो सर्च वैल्यू खाली नहीं होना चाहिए, साथ ही साथ word dot include search value, तो और साथ के साथ क्या होना चाहिए कि हमारा जो वर्ड है, अब ये वर्ड को समझो, वर्ड क्या है हमारा, यहाँ पर देखो वर्ड है, ठीक ना। तो वर्ड के अंदर क्या है हमारा, वर्ड के अंदर वो हमारा सारा का सारा वो एरे है, ठीक ना। एरे कैसे आया, तो हमने यहाँ पर यूज करा है, देखो पैराग्राफ को हमने स्प्लिट करा, तो स्प्लिट करने से वो एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया। एरे के अंदर कन्वर्ट होने के बाद वो हमने एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा, वर्ड एआरआर नाम के वेरिएबल के अंदर। इसके बाद हमने क्या करा, वर्ड एआरआर जितना भी, जितना भी मतलब वर्ड था ना, वर्ड एआरआर के अंदर जितना भी वर्ड है उन सबको हमने स्मॉल में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि लोअर केस के अंदर उसको हमने कन्वर्ट कर दिया। क्योंकि हमने देखो सर्च वैल्यू जो था, ठीक ना, सर्च इनपुट के अंदर जो यूजर इनपुट डाल रहा है उसको भी हमने लोअर में कन्वर्ट कर दिया, और हमारे पैराग्राफ के अंदर जितना भी वर्ड था, एरे के अंदर जितना भी वर्ड है हमारा, उन सबको भी हमने स्मॉल में कन्वर्ट कर दिया ताकि मैच हो सके दोनों, यूजर जो एंटर डाल रहा है और हमारे पैराग्राफ के अंदर जो वर्ड है वो दोनों स्मॉल के अंदर अभी है तो वो मैच हो सके, और इसको हमने स्मॉल में कन्वर्ट करके वर्ड के अंदर स्टोर कर रखा है, ठीक है। तो यही वर्ड के ऊपर हम लगा रहे हैं इंक्लूड। यदि इस वर्ड के अंदर है इंक्लूड, यदि वर्ड के अंदर वो सर्च वैल्यू है और ये सर्च वैल्यू यहाँ पर है, यदि वो सर्च वैल्यू जो कि यूजर डाल रहा है यदि इसके अंदर है तो तुम क्या करो, उसका जो बैकग्राउंड कलर है उसका एक्वा कर दो और उसका कलर ब्लैक कर दो ताकि हमें अच्छे से दिख सके, ठीक है। तो बस इतना ही कंडीशन था इसके अंदर कि यदि सर्च वैल्यू खाली नहीं है और वर्ड डॉट इंक्लूड, यदि वर्ड्स के अंदर वो इंक्लूड करता है सर्च वैल्यू को जो कि यूजर डाल रहा है, यदि ये है तो उसका बैकग्राउंड कलर एक्वा करो और उसका कलर एक्वा ब्लैक कर दो। अदरवाइज जो भी बैकग्राउंड कलर है उसको ट्रांसपेरेंट ही रहने दो, ठीक है। हाईलाइट वर्ड डॉट स्टाइल यहाँ पर हमने लिखा है बैकग्राउंड, तो उसका बैकग्राउंड क्या रहने दो, उसको ट्रांसपेरेंट ही रहने दो, ठीक है। तो बस यही हमने करा था। हाँ, तो ये हो गया। इसके बाद हमने फिर वही करा है जो कि हमारा डॉट आउटर HTML क्या करता है कि पूरा का पूरा एलिमेंट ही उठा करके जहाँ पर भी हमारा कंडीशन मैच कर रहा है उसको रिप्लेस कर दे रहा है उस कंटेंट से, ठीक है। पूरा पूरा जो हमारा हमने यहाँ पर स्पैन बनाया एलिमेंट, वो पूरा का पूरा जो एलिमेंट है वो उठा करके वर्ड एरे का जिस भी इंडेक्स के ऊपर वो मैच करेगा उसको रिप्लेस कर देगा, ठीक। इसके बाद हमारा जो एरे के अंदर जो कन्वर्ट हो गया था हमारा सारा का सारा जो पैरा है वो एरे के अंदर कन्वर्ट हो गया, तो उसको हमें फिर से पैराग्राफ के अंदर कन्वर्ट करना होगा। तो paragraph dot inner H T M L करके उसके अंदर हम ऐड कर रहे हैं, क्या ऐड कर रहे हैं उसके अंदर कि वर्ड एरे, यानी कि वर्ड के अंदर जितना भी एरे था उसके ऊपर हमने डॉट ज्वाइन लगाया तो फिर से वो पैराग्राफ के अंदर कन्वर्ट हो गया, बेसिकली स्ट्रिंग के अंदर, ठीक है। तो वर्ड एरे डॉट ज्वाइन करके हमने सबको पैराग्राफ के अंदर फिर से कन्वर्ट कर दिया, जो कि हमें हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। तो बेसिकली ये कुछ इस प्रकार से काम कर रहा था।
यदि आपको कोई भी डाउट है इसके अंदर तो आप कमेंट कीजिए, या फिर टेलीग्राम का हमने लिंक दे दिया, आप वहाँ पर भी आकर हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, आई थिंक हमने सब कुछ समझा दिया है। एक बार फिर से इसको रन करके देख लेते हैं सब कुछ प्रॉपर है कि नहीं। आ, सर्च हाईलाइट काम कर रहा है और ए ये भी पूरा काम कर रहा है। ठीक है, तो सब कुछ काम कर रहा है प्रॉपरली। और यहाँ पर एक चीज़ आप कर सकते हो कि यहाँ पर देखो हमने, आ, वर्ड एरे हमने वेरिएबल बनाया है और यहाँ पर कुछ चीज़ें कॉमन है, हमने दोनों के ऊपर, आ, लूप लगाया हुआ है, आ, सेम लेंथ के ऊपर। तो आप इन लूप को एक में कन्वर्ट करके, आ, एक ही लूप से आप काम चला सकते हो दोनों के ऊपर। ठीक है, आपको एक ही फंक्शन बनाओ और एड इवेंट लिसनर दोनों के ऊपर लगा दो, तो जैसे जिस पर क्लिक होगा तो वो काम करेगा। ठीक है, तो आप इसको, आपका टास्क ये है कि आप इस दोनों को कंबाइन करना। ठीक है, यदि नहीं हो रहा है तो यहाँ पर हमने कंबाइन भी इसको करा हुआ है। ठीक है, आ, ताकि दोनों काम करेगा। मैं इसको भी आपको थोड़ा सा रन करके दिखा देता हूँ जो हमने कंबाइन करा है, आ, ये प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं। आ, इसको अनकमेंट करते हैं। हम्म, हाँ, तो ये भी हो चुका है। अभी हम इसको रन करते हैं लाइव सर्वर। हाँ देखिए ये हाईलाइट भी हो रहा है सेम। और यदि हम यहाँ पर सर्च करें कुछ भी, लेट सपोज एन से करते हैं, तो देखो यहाँ पर एन से भी जितना सारा वर्ड है वो आ रहा है। ठीक है, तो ये बिल्कुल काम कर रहा है। न्यू, देखिए न्यू यहाँ पर एक वर्ड है हमारा, और भी जगह है न्यू न्यू न्यू। ठीक है, तो जहाँ जहाँ जो वर्ड था वो हमें मिल चुका है। ठीक है, तो बस यही था। आप इसको खुद से ट्राई करना कि आप इसको जो है कि ये दोनों को कंबाइन करने का आपका टास्क है। ठीक है, इन दोनों को आप खुद से कंबाइन करना, तो आपको और भी कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो आई थिंक आपने यहाँ तक समझा होगा बहुत ही अच्छे तरीके से। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको आंसर करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।